हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? The SRK show में आपका स्वागत है। आज एक नए टॉपिक के साथ आपके बीच में आए हैं। टॉपिक पॉलिटिक्स से रिलेटेड ही है, लेकिन मैं ज़्यादा इंटरेस्टेड इस वीडियो को बनाने में इसलिए हो रहा हूँ कि वो मेरे लोकल एरिया से ही रिलेटेड है। मादीपुर विधानसभा वेस्ट दिल्ली लोकसभा के बीच में आती है, अंदर आती है और मादीपुर का एक अपना राजनीति का बड़ा पुराना इतिहास रहा है। राजनीति के लिहाज से अगर देखा जाए तो ये बड़े बड़े नेताओं का एक हब रहा है। पूर्व सांसद जनाब सज्जन कुमार जी यहाँ कई दशकों तो दशकों तक यहाँ पर राजनीति करते रहे हैं और लोगों का मार्गदर्शक करते रहे हैं, मार्गदर्शन करते रहे हैं और यहाँ से कई बार सांसद रहे हैं। दिल्ली में कौन ऐसा व्यक्ति होगा, कौन ऐसा इंसान होगा जो सज्जन कुमार जी को नहीं जानता होगा। उन्हीं की लीडरशिप से निकले हुए लोग, उन्हीं के साथ रहने वाले लोग मादीपुर में विधानसभा, मादीपुर विधानसभा में हमेशा से राजनीति करते आ रहे हैं। यहाँ चाहे बीजेपी की सरकार हो या कांग्रेस की सरकार हो या फिलहाल आम आदमी पार्टी की सरकार हो, आम कांग्रेस पार्टी की लीडरशिप यहाँ पर कभी भी कमज़ोर नहीं रही है। भले ही जब से आम आदमी पार्टी आई है, यहाँ विधायक जो हैं, एमएलए जो हैं, आम आदमी पार्टी के हैं, फिलहाल निगम पार्षद भी आम आदमी पार्टी के हैं, लेकिन उसके उसके बाद भी लोकल लीडरशिप को यहाँ पर कभी कोई इग्नोर ना कर पाया है, ना मुझे ऐसा लगता है कि आगे कर भी नहीं पाएगा। लेकिन जो गठबंधन आम आदमी पार्टी का और कांग्रेस पार्टी का फिलहाल हुआ है, उस गठबंधन के अंदर थोड़ी सी कमी ये चल रही है कि आम आदमी पार्टी की तरफ से कांग्रेस पार्टी की लीडरशिप को इग्नोर किया जा रहा है, जिसको मैंने खुद भी महसूस किया और कुछ लोकल लीडरशिप से मेरी बात भी हुई है। उनको ऐसा लगता है कि हो शायद इस लीडरशिप के बिना चुनाव जीता जा सकता हो, या कुछ कांग्रेस के लोग ही जाके उनको बोल रहे हों कि आप इनके बिना भी चुनाव लड़ सकते हैं, ऐसा कोई अगर ये लोग साथ में नहीं होंगे तो ऐसा नहीं है कि आपके चुनाव पे कोई फ़र्क पड़ने वाला है। जबकि चुनाव में छोटा इंसान हो या बड़ा इंसान हो, मेरे जैसा इंसान जिसके पास अगर पाँच वोट भी हैं या दस वोट भी मेरे कहने से अगर डलती हैं, तो उसको भी पूरा इतना ही इंपॉर्टेंस दिया जाता है जितना इंपॉर्टेंस एक जीते हुए इंसान को दिया जाता है। इसी बीच में मेरी बात हुई जब आम आदमी पार्टी को लेकर, जब ये कांग्रेस का गठबंधन हो गया, ऑफिशियली हम ना तो आम आदमी पार्टी में है ना कांग्रेस पार्टी में है, लेकिन फिर भी जो रुझान रहता है वो कांग्रेस पार्टी की तरफ रहता है, क्योंकि पहले कांग्रेस पार्टी में थे, उसके बाद आम आदमी पार्टी में चले गए किन्हीं वजह से, और काफ़ी दिन तक आम आदमी पार्टी में रहे, उसके बाद दोबारा से पार्टी को छोड़ दिया। तो मेरी जब लोकल लीडरशिप से बात हुई तो ये बात हुई कि ठीक है, एक आम आदमी पार्टी का प्रोग्राम आप लोग करा लो अपने समाज में, अपने लोगों में उनको बुला लो, लेकिन उसके लिए रेगुलर टाइम मांगा गया और टाइम नहीं मिला। तो ये काफ़ी अपना आप में दुख दुख पहुंचाने वाली बात है कि एक जो चुनाव लड़ने वाले लीडर हैं वो उनकी तरफ से टाइम नहीं दिया जा रहा है।
और तीन या चार बार उन्होंने टाइम मांगा मेरे लिए। आम कांग्रेस पार्टी के काफ़ी बड़े नेता हैं लोकल में और काफ़ी लोग उनको जान, काफ़ी लोग क्या जानते तो सभी लोग हैं तकरीबन, लेकिन प्यार भी उनको बहुत लोग करते हैं। उन्होंने चुनाव लास्ट टाइम निगम पार्षद का चुनाव जब लड़ा, जब कांग्रेस पार्टी बिल्कुल फ़िलहाल किसी भी स्टेज पर, किसी भी जगह पर खड़ी नहीं हो रही थी और वार्ड में वो 9600 वोट्स पा गए अपने फेस पर। इससे पहले जब विधानसभा का चुनाव हुआ था तो 6000 के समथिंग पूरी विधानसभा में कांग्रेस पार्टी को वोट मिले थे, लेकिन उन्होंने अपने बेस पर, अपने फेस वैल्यू पर 9600 वोट पाए, लेकिन उनकी बात को इग्नोर किया गया श्री महाबल मिश्रा जी की टीम की तरफ से। हो सकता है महाबल मिश्रा जी को इस बारे में ना भी पता हो या जो उनके प्रोग्राम देख रहे हैं उन तक ही बात पहुँची हो और काफ़ी डीपली जो लोग उनके चुनाव को देख रहे हैं या उनके भाई हों या जो भी हों, उन तक ये बात ना पहुँची हो। लेकिन ये इस बात को मैं पर्सनली इसलिए जानता हूँ कि वो टाइम जो मांगा गया था वो मेरे ही लिए मांगा गया था। मेरी टीम इस एक प्रोग्राम करना चाह रही थी महाबल मिश्रा जी को बुलाने के लिए और उनका एक स्वागत करना चाह रहे थे, लेकिन वो नहीं हो सका, हमें टाइम नहीं मिला। फिर मैं खुद भी आम आदमी पार्टी के जो प्रत्याशी हैं उनके घर गया, उसके बाद भी मुझे टाइम नहीं मिल पाया और मुझे एक नेक्स्ट डे दे दिया गया कि आप कल आइए और कल आकर जो एमपी एम लोकसभा कैंडिडेट हैं उनसे आप मिलिए। तो मुझे लगा कि इतना बार बार जाना भी ठीक नहीं है, तो टाइम उनको नहीं दिया गया। खैर हो सकता है आम आदमी पार्टी की कुछ मजबूरियाँ रही हों या वो एक टीम के साथ नहीं जुड़ना चाह रहे हों या उनको लगता हो कि इस टीम के बिना भी हम चुनाव जीत सकते हैं। हम ज़्यादा इसका इसकी मुखालफत नहीं करेंगे क्योंकि चुनाव किसी और मुद्दों पर फ़िलहाल चल रहा है, किसी और मुद्दों को लेकर चुनाव को मैदान में उतरा गया है फ़िलहाल। लेकिन आम आदमी पार्टी को इतना ज़रूर सोचना पड़ेगा कि कौन व्यक्ति, कौन इंसान क्या पावर रखता है। संत प्रकाश गंगवाल किस चिड़िया का नाम है उनको मालूम होना चाहिए और दीपक जिंगाला किस चिड़िया का नाम है उनको ये भी मालूम होना चाहिए। संत परेवा कौन है उनको ये मालूम होना चाहिए, या संत प्रकाश गंगवाल की टीम में कौन-कौन लोग हैं उनको ये मालूम होना चाहिए, उनको पता होना चाहिए। और मैं कहूँ कि लोकल लीडरशिप में कांग्रेस पार्टी में जेपी पवार किस चिड़िया का नाम है उनको ये भी मालूम होना चाहिए, जो कि वो जानते हैं, बहुत अच्छे से जानते हैं। ये सारे लोग यहाँ पर कद्दावर लोग हैं और इनके कहने से लोग वोट डालते हैं, इनके कहने से लोग वोट देते भी हैं और उनकी बात सुनी जाती है, कही जाती है, बोली जाती है। जेपी भाई से मेरी बात नहीं हुई है, हो, हो सकता है उनके साथ भी ये प्रॉब्लम वो ये फेस कर रहे हों, लेकिन बाकी लोगों से, आम आदमी पार्टी, कांग्रेस पार्टी के लोगों से मेरी बात हुई है, जिनको ये सभी सारी दिक्कतें फ़िलहाल आ रही हैं। तो या तो ये हो सकता है कि लोकल आम आदमी पार्टी की जो टीम है वो टीम उनको इस तरीके से गाइड कर रही हो कि आप इसके बिना ही चुनाव लड़िए। हालाँकि मुझे ऐसा लगता नहीं है कि वो अपने नेता का चुनाव ख़राब करना चाह रहे होंगे। तो महाबल मिश्रा जी को या उनकी टीम को लोकल लीडरशिप से भी गिरीश सोनी जी हैं या जो हमारे निगम पार्षद हैं साहिल गंगवाल जी उनसे पूछना चाहिए इन सब के बारे में, क्योंकि जब चुनाव गठबंधन से लड़ा जा रहा है तो पिछले सारे मतभेद भुलाव देने चाहिए। जब सभी लोग, हम लोग भी सारी चीज़ों को भूल रहे हैं और कांग्रेस पार्टी भी, कांग्रेस पार्टी के लोग भी या कांग्रेस सपोर्टर भी अगर इस चीज़ को भूल रहे हैं तो उनको भी अगर एक स्टेप आगे बढ़ना चाहिए और अपने अगर दूसरे टीम के लोग आपको प्रोग्राम आपका करना चाह रहे हैं तो आपको वो प्रोग्राम भी देना चाहिए। और रही बात मेरी, मैं पर्सनली मैं आपको बताऊँ कि मैं वैसे तो महाबल मिश्रा जी को पर्सनली मैं नहीं जानता हूँ और मैं उनकी टीम में से भी किसी को नहीं जानता हूँ, तो हो सकता है कि मुझे जब मैं उनके यहाँ पहुँचा तो उन्होंने मुझे ना जानने की वजह से भी नहीं प्रोग्राम दिया हो, तो खैर ये कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, जान जाएंगे, वक्त आने पर जान जाएंगे। या अगर वो अपनी लोकल लीडरशिप से मेरे बारे में पूछेंगे, मेरी टीम के बारे में, मैं तो खैर कुछ नहीं हूँ, मेरी टीम के बारे में अगर वो पूछेंगे तो उनको मालूम पड़ेगा कि मेरी टीम में कौन-कौन लोग हैं जिनको, जिनके कहने से मैं प्रोग्राम करता हूँ, वो टीम मेरे साथ हमेशा रहती है और उनके कहने से एक वर्ग, एक समाज का वोट अगर पड़ता है या नहीं पड़ता है, उनको ये भी पता होना चाहिए। और इस वीडियो के ज़रिए से हम अपनी बात कह रहे हैं और बड़े तल्ख अल्फाज में नहीं कह रहे हैं, क्योंकि अभी भी मुझे ऐसा लगता है कि हो सकता है उनको मिसगाइड किया गया हो या उनको बताने में कमी रही हो कि ये टीम क्या है, या वो जिस टीम को उन्होंने पूरी तरीके से इग्नोर कर दिया है, उसमें बड़े अफसोस की बात ये रही कि वो टीम कांग्रेस पार्टी भी छोड़कर चली गई है और फ़िलहाल बीजेपी की तरफ उनका रुख, मुझे ऐसा लगता है कि वो बीजेपी की तरफ जाएंगे, जो कि इस चुनाव के लिए काफ़ी नुकसान रहेगा। जितने भी लोग हैं, चाहे उनके पास पाँच भी वोट हों, अगर पाँच वोट वाले से भी इंसान बनाकर रखना चुनाव में तो कम से कम बनाकर रखना चाहता है, तो ये बड़ा अफसोस वाली बात रही है कि एक टीम किसी सामने वाले के इंसान के बिहेवियर की वजह से पार्टी को छोड़कर चली गई। खैर, वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे, फिर किसी टॉपिक के साथ आपके बीच में आएंगे। आपको इस बारे में क्या राय देनी है, आप कमेंट सेक्शन में हमें राय ज़रूर दीजिए और इस वीडियो को हम मादीपुर में और मादीपुर के लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे, आम आदमी पार्टी के लोगों को भी देंगे ताकि वो इस मुद्दे पर चर्चा करें और क्योंकि चुनाव का वक्त बहुत कम है और इन सब चीज़ों को सही करने की कोशिश करें ताकि आगे उनका चुनाव खराब ना हो।
क्योंकि कैंडिडेट आम आदमी पार्टी के हैं तो अगर चुनाव खराब होता है तो आम आदमी पार्टी का ही होगा, इसमें कांग्रेस पार्टी का तो चुनाव खराब नहीं होगा। हाँ ये है कि सीट एक निकल जाएगी, गठबंधन की सीट अगर खराब होती है तो वो भी, वो तो गठबंधन एक बड़ी चीज़ होगी, लेकिन लोकल लीडरशिप के लोग, जो लोकल लोग हैं, वो फिलहाल सिर्फ इसी मुद्दे पर वोट करते हैं कि उनको कितना इम्पोर्टेंस दिया जा रहा है, उनको कितना पूछा जा रहा है। यही चीज़ को लेकर लोग चलते हैं, इसी चीज़ को लेकर लोग वोट भी करते हैं। तो आप बने रहिए हमारे साथ जब तक हम एक नया टॉपिक आपके लिए ढूंढ कर लाते हैं जिस पर हमारी बात होगी। और एक मैं छोटा सा अपडेट इस वीडियो के बीच में दूंगा आपको कि इसी, उसी लीडरशिप में से हमारा बहुत जल्दी एक पॉडकास्ट भी शूट होने वाला है। उस पॉडकास्ट को भी हम आपके बीच में लाएंगे, तो आपको पूरी बातें पता चल जाएंगी, क्या बातें हुई हैं और किस बातों को लेकर वो नाराज़ हैं, खफा हैं, वो भी सारी चीज़ें आपके बीच में आएगी। अगर मेरी कोई बात आपको बुरी लगी हो तो मैं माफ़ी चाहता हूँ। <laughs> मैं माफ़ी इसलिए भी मांग रहा हूँ क्योंकि ये मेरे लोकल एरिया से जुड़ा हुआ मुद्दा था और मैं इसको कोशिश ज़्यादा से ज़्यादा करूँगा कि माधीपुर विधानसभा में फैलाऊँ और माधीपुर विधानसभा के लोग इसको देखें और मुझे प्यार दें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो और जिस जिसके पास मेरा वीडियो जाए वो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि आगे बहुत अच्छे अच्छे टॉपिक्स पे वीडियो आने वाली है, पॉडकास्ट आने वाले हैं जिसमें बहुत अच्छे अच्छे लोग, समाज सेवी और पॉलिटिशियंस और अफसर, जो अफसर हैं हमारे, जो हमारी सेवा में लगे रहते हैं, बहुत सारी चीज़ें आने वाली हैं। तो, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलेंगे किसी एक नए टॉपिक के साथ, जब तक के लिए इजाज़त दीजिए।